नमस्कार दोस्तों, मैं rahul mishra और मैं आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल my पाठशाला में और Pathshala Railway Exams में। तो आज भी आपके लिए करंट अफेयर्स लेकर आ गया हूं। तारीख है 9 august और आज के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स में एक क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है कि हाल ही में यूनेस्को द्वारा किस राज्य के दो गांवों को सुनामी से निपटने की तैयारी हेतु सुनामी रेडी के रूप में नामित किया गया है। तो ये राज्य कहां पर है, इनके बारे में चर्चा करेंगे। सुनामी रेडी आखिर क्या है, इस टर्म्स का मतलब क्या है, इसके बारे में भी बातचीत करेंगे। लेकिन पहली इंपॉर्टेंट न्यूज की तरफ चलते हैं जो कि आ रही है दिल्ली से। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने एक नई इलेक्ट्रिकल व्हीकल पॉलिसी लॉन्च की है। आपको कुछ समय पहले याद होगा कि यहीं पर सबसे पहला एक इलेक्ट्रिकल चार्जिंग पॉइंट भी बनाया गया था। इसके तहत केजरीवाल सरकार दिल्ली में इलेक्ट्रिक वाहनों के रजिस्ट्रेशन फीस और रोड टैक्स में छूट देने वाली है। अब जाहिर सी बात है कि अगर रजिस्ट्रेशन फीस और रोड टैक्स में छूट मिलेगी तो ज्यादा से ज्यादा लोग मोटिवेट होंगे इलेक्ट्रिक वाहन खरीदने के लिए, और सरकार भी यही चाहती है, मन की मंशा भी यही है कि इसी वजह से उन्होंने एक इलेक्ट्रिकल व्हीकल पॉलिसी वहां पर लाई है। इस पॉलिसी के अंतर्गत दिल्ली इलेक्ट्रिक व्हीकल पॉलिसी का मकसद अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देना, रोजगार सृजित करना और प्रदूषण का स्तर घटाना है। दिल्ली सरकार के अनुसार दिल्ली इलेक्ट्रिकल व्हीकल पॉलिसी के तहत राज्य सरकार two wheelers, auto, e rickshaw, मालवाहक वाहनों के लिए तीस हजार रुपए तक और कारों के लिए डेढ़ लाख रुपए तक का इंसेंटिव उपलब्ध कराएगी। यह छूट केंद्र से मिलने वाली छूट के अलावा होगी। इस पॉलिसी के तहत लॉन्चिंग के बाद उम्मीद है कि अगले पांच सालों में पांच लाख नए इलेक्ट्रिक व्हीकल खरीदे जाएंगे और दिल्ली सरकार इलेक्ट्रिक वाहन नीति को लागू करने के लिए ईवी प्रकोष्ठ यानी कि इलेक्ट्रिकल व्हीकल प्रकोष्ठ गठित करेगी, यानी कि एक इलेक्ट्रिकल व्हीकल फंड को गठित करेगी जिसके जरिए इसमें सब्सिडी प्रदान की जा सके। केजरीवाल सरकार ने यह भी कहा कि दिल्ली सरकार इलेक्ट्रिक वाहन नीति के तहत स्क्रैपिंग इंसेंटिव भी देगी और एक साल में 200 चार्जिंग केंद्र बना देगी ताकि इनको चार्जिंग करने में भी दिक्कत ना आए। हमारे देश में प्रदूषण की समस्या सबसे अधिक दिल्ली में ही महसूस की जाती है। वायु प्रदूषण जो है वो वहां पर काफी ज्यादा खरीब, खराब हो जाता है, खासकर ठंड के दिनों में। ऐसे में वहां पे ऑड इवन की व्यवस्था करनी पड़ती है। ऑड इवन जो गाड़ी चालने, चलाने के तरीके हैं उसमें ऑड इवन की व्यवस्था करनी पड़ती है। तो फिलहाल एक इलेक्ट्रिकल व्हीकल पॉलिसी लाए हैं दिल्ली सरकार में जिसमें रजिस्ट्रेशन फीस और रोड टैक्स में छूट दी जाएगी। इसके अलावा दिल्ली अभी हाल ही में क्यों चर्चा में रहा, इस बारे में बात करते हैं। तो आपको याद हो मैंने ये न्यूज आपको बताई थी कि पावर मिनिस्टर आपके राज आर के सिंह यानी राकेश कुमार सिंह ने अभी हाल ही में इंडिया का पहला electrical vehicle charging plaza New Delhi में शुरू किया है और रेज इनिशिएटिव के अंतर्गत इसको शुरू किया है। अरविंद केजरीवाल जी ने अभी हाल ही में भारत का पहला first plasma bank Covid nineteen treatment के लिए शुरू किया था, जिसमें कई सारे प्लाज्मा डोनर से प्लाज्मा लिया जाएगा और उसको इकट्ठा किया जाएगा ताकि आवश्यकता, आवश्यकता पड़े तो लोगों को प्लाज्मा थेरेपी दी जा सके।
दिल्ली सरकार ने अभी हाल ही में एक कैंपेन शुरू किया था, पौधे लगाओ पर्यावरण बचाओ। ये सत्रह दिन का कैंपेन था जो कि जुलाई में शुरू किया गया था ताकि एयर पोल्यूशन यानी कि वायु प्रदूषण को घटाया जा सके और इसके तहत 31 लाख पौधे दिल्ली में लगाए गए थे। दिल्ली कैबिनेट ने अभी हाल ही में मुख्यमंत्री घर घर राशन योजना को शुरुआत की है और इसमें क्या होगा, इसमें डोर स्टेप डिलीवरी मिलेगी राशन की, यानी कि जो राशन है वो आपके घरों पर आपको पहुंचेगा। आप चाहें तो दुकानों पर जाकर ले भी सकते हैं और अगर चाहें तो आप उसकी होम डिलीवरी भी ले सकते हैं। इसके अलावा दिल्ली सीएम के अरविंद केजरीवाल ने अभी हाल ही में एक फ्री वेबसाइट पोर्टल लॉन्च किया था जिसका नाम था रोजगार बाजार। रोजगार बाजार पोर्टल का मकसद यह था कि जिन लोगों को काम की जरूरत है वो इसमें काम तलाश सकें और जिन लोगों को मैन पावर की जरूरत है वो इसके जरिए मैन पावर तलाश सकें। फ्रेया ठकराल, नाम जरूर याद रखिएगा, इनको इस बार का प्रिंसेस डायना के नाम पे दिया जाने वाला पुरस्कार जिसको 2003 में शुरू किया गया था, इस बार डायना पुरस्कार जो है वो फ्रेया ठकराल को मिला। ये दिल्ली की एक स्कूल गर्ल है जिन्होंने एक रिसाइकलर ऐप बनाया था। रिसाइकलर ऐप के जरिए जो रैक पिकर होते हैं यानी कि जो कूड़ा बिनने वाले होते हैं उनके लिए वो ऐप बनाया ताकि उनके जो कूड़ा, वो जो कूड़ा बिनते हैं या जो भी वो कबाड़ बीनते हैं या चुनते हैं उसके लिए उनको सही मूल्य दिया जा सके और इसके लिए वो रिसाइकलर ऐप का सहारा ले सकते हैं और इस ऐप को डेवलप करने की वजह से इनको ये पुरस्कार दिया गया था, डायना अवार्ड, डायना अवार्ड इनको दिया गया था। डायना अवार्ड 2003 में शुरू किया गया था प्रिंसेस डायना की याद में। रमेश पोखरियाल निशंक जी ने अभी हाल ही में लॉन्च की थी कोरोना वैक्सीन कोरोस्योर, ये एक मेडिकेट थी, सॉरी वैक्सीन बोल दिया मैंने, यहाँ पे एक डायग्नोस्टिक किट थी। ये सबसे अफोर्डेबल कोविड 19 डायग्नोस्टिक किट है जो मात्र तीन सौ निन्यानवे रुपए में आईआईटी दिल्ली द्वारा डेवलप की गई है। वर्तमान समय में दिल्ली के सीएम हैं अरविंद केजरीवाल, आम आदमी पार्टी से बिलोंग करते हैं और गवर्नर हैं अनिल बैजल, उपराज्यपाल जो आप कह सकते हैं वो यहाँ पर अनिल बैजल है। अगली जानकारी की तरफ चलते हैं। तो ये तो आपको जो भी जानकारी अभी इंग्लिश में आपने देखी है वो यहाँ पर आपको हिंदी में भी देखने को मिल सकती है, अंग्रेजी में आपने देखी वो हिंदी में देखने को मिल सकती है। इसके अलावा एक और जानकारी कि ICC men's T twenty world cup का वेन्यू डिसाइड कर लिया गया है। 2020 में जो होने वाला था वो स्थगित हो गया कोविड 19 की वजह से, इसलिए अब इसे 2022 में कराया जाएगा। ये ऑस्ट्रेलिया में आयोजित किया जाएगा। आईसीसी इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल द्वारा टी ट्वेंटी जो वर्ल्ड कप है ये हर पहले चार साल में होता था, लेकिन 2016 में घोषणा की गई कि इसको हर दो साल में कराया जाएगा। इस वजह से 2018 में इससे प्रस्तावित होना था लेकिन हो नहीं पाया। और वहीं अगर हम बात करें तो 2020 का जो होना था वो तो 2022 में होगा, लेकिन 2021 में एक आईसीसी मेंस टी ट्वेंटी विश्व कप की मेजबानी कौन करेगा, वो भारत करेगा। आईसीसी ने महिला क्रिकेट विश्व कप 2021 को भी स्थगित कर दिया है और साल 2022 में फरवरी मार्च तक न्यूजीलैंड में आयोजित करने का फैसला किया है। कुल मिलाकर न्यूज ये है कि इंडिया 2021 के आईसीसी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की मेजबानी करेगा, जबकि ऑस्ट्रेलिया 2022 के वर्ल्ड कप की मेजबानी करेगा। ऑस्ट्रेलिया 2022 में वर्ल्ड कप की मेजबानी इसलिए कर पा रहा है क्योंकि 2020 का स्थगित हो गया है।
आईसीसी मेंस टी ट्वेंटी विश्व कप 2021 का फॉर्मेट वैसा ही रहेगा, जितनी टीमों ने 2020 के लिए क्वालिफाई किया था उनको ही यहाँ पर मौका मिलेगा, जबकि 2022 के लिए जो टीमें खेलने वाली है उनको अलग से क्वालिफाइंग प्रक्रिया को फॉलो करना होगा और उनको अलग से क्वालिफाई करना होगा। तो अब आईसीसी मेंस टी ट्वेंटी विश्व कप 2021 में जैसा कि 2020 के लिए निर्धारित किया गया था, वो 2021 में भारत में हिस्सा लेना पड़ेगा। तो 2021 का जो आईसीसी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप है वो कहाँ होने वाला है? वो आपका इंडिया में होने वाला है। ICC men's T twenty world cup की बात करें तो इसको कराते हैं इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल। अभी हाल ही में इमरान ख्वाजा, जिन्होंने शशांक मनोहर की जगह ली थी, वो आईसीसी के चेयरमैन बने थे, लेकिन अब आईसीसी के चेयरमैन और सीईओ दोनों ही मनु साहनी है। फॉर्मेट टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का है, 2007 में इसका पहला एडिशन देखने को मिला था जिसको भारत ने जीता था। बड़ा गजब मैच था ये, भारत और पाकिस्तान के बीच में फाइनल हुआ था। लेटेस्ट एडिशन 2016 में हुआ था। 2016 के बाद अगला एडिशन अब 2021 में देखने को मिलेगा। 2016 में वेस्ट इंडीज ने इंग्लैंड को हरा दिया था, यानी कि वर्तमान समय में मौजूदा टी ट्वेंटी चैंपियन आपकी वेस्ट इंडीज की टीम है। 16 टीम इसमें भाग लेती हैं और सुपर 10 और 12 के प्लेऑफ में ये चलता है। सबसे ज्यादा रन अभी तक इस प्रतियोगिता में महेला जयवर्धने श्रीलंका के हैं, उन्होंने बनाए हैं, जबकि सबसे ज्यादा विकेट शाहिद अफरीदी ने उनतालीस विकेट अभी तक लिए हैं। इसके अलावा एक और न्यूज क्रिकेट से जुड़ी हुई जो कि काफी इंपॉर्टेंट है। आप सभी को पता है कि आईपीएल जो है वो इस बार यूएई में खेला जाने वाला है और आईपीएल इस बार जिनकी देखरेख में होगा उनका नाम है हेमांग अमीन। पहले बीसीसीआई के सीईओ राहुल जौहरी थे। राहुल जौहरी के इस्तीफा देने के बाद अभी हाल ही में हेमांग अमीन को बीसीसीआई का सीईओ बनाया गया है, जबकि बीसीसीआई के चेयरमैन वर्तमान समय में सौरव गांगुली है। अगली जानकारी है, भारतीय रेलवे ने अभी हाल ही में एक ऐप डेवलपमेंट किया है ताकि अगर उनके ओवरहेड इक्विपमेंट में कोई खराबी आ जाए तो उसको इंस्पेक्ट कर सके और उस खराबी के बारे में भारतीय रेल को पहले ही पता चल सके, जिससे भारतीय रेल जो थोड़े बहुत खामियों की वजह से लेट हो जाती है, जिसकी वजह से उन्हें पहले ही पता चलता रहेगा कि मेरा ओवरहेड इक्विपमेंट जो है, जिसे पेंटोग्राफ कहा जाता है, वो खराब हो गया है और मुझे जल्दी से जल्दी उसे चेंज कर लेना है, तो ट्रेन लेट नहीं होगी। ट्रेनों को लेट होने से बचाने के लिए इस तरह के ऐप का डेवलपमेंट किया गया है। तो भारतीय रेलवे द्वारा एक overhead equipment inspection app launch की गई है जो तकनीकी खामियों के कारण ट्रेन की देरी और लंबे इंतजार को कम करने में मदद करेगा। इस ऐप को समूचे देश में जानकारी के आधार पर तैयार किया गया है। भारतीय रेलवे के इतिहास में 1 जुलाई 2020 को ट्रेनें पहली बार 100% ट्रेनें निर्धारित समय पर पहुंची थी। ये रिकॉर्ड था। हालांकि इन ट्रेनों की कुल संख्या केवल 201 थी, लेकिन फिर भी पहुंची तो टाइम पर। रेलवे का इससे सबसे अच्छा पिछला रिकॉर्ड 23 मई 2020 को है, जब निन्यानवे दशमलव चौवन प्रतिशत ट्रेनें टाइम पर पहुंची थी। ओवरहेड उपकरण एक वास्तविक में ओवरहेड तार की निगरानी करेगा ऐप जो है ये। अगर इसमें कोई खामी आती है तो रेलवे को सतर्क कर देगा और जिससे हम इसको टाइम रहते इसको रिमूव कर पाएंगे या इसको सही कर पाएंगे।
ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम यानी जीपीएस पर आधारित पेट्रोलमैन ट्रैकिंग होगी इसमें, और इसमें ओवरहेड उपकरण की खामियों को वास्तविक समय कैप्चरिंग और फोटोग्राफ लेने का प्रावधान भी है। तो इस तरीके से देखा जाए तो ओ एच ई इंस्पेक्शन ऐप किसने लॉन्च किया है? भारतीय रेलवे ने। भारतीय रेलवे के अध्यक्ष वर्तमान समय में आपके विनोद कुमार यादव हैं, जिनको अभी एक्सटेंशन दिया गया। जो तस्वीर आप देख पा रहे हैं ये है केवी कामत। केवी कामत की अध्यक्षता में अभी हाल ही में एक कमेटी गठित की गई है कोविड नाइनटीन के कारण। जो भी आपने देखा मॉरेटोरियम चल रहा है, मॉरेटोरियम का मतलब यह है कि छह महीने तक अगर आप इंस्टॉलमेंट नहीं देते हैं तो आपको आपके सिविल पे कोई इंपैक्ट नहीं पड़ेगा और बैंक आप पर कोई एक्स्ट्रा चार्ज भी नहीं लगा पाएंगे। ऐसे में कुछ लोगों ने ना चाहते हुए भी और कुछ लोगों ने चाहते हुए भी इसका फायदा उठाया और इस वजह से बैंकों की जो हालत है वो काफी ज्यादा खराब हो गई है और उनके एनपीए पर काफी ज्यादा लोड आ गया है। एनपीए का मतलब होता है non performing asset. Non performing asset का मतलब हो गया कि ऐसे परिसंपत्तियां जो लोन नहीं चुका रही होती या जो घाटे में चली गई होती। तो अब इससे कैसे निकला जाए, क्या किया जाए, तो इसके बारे में केवी कामत जी के विशेषज्ञ, केवी कामत जी के अंतर्गत यानी कि केवी कामत के अंडर में यानी उनके प्रेसिडेंशियलशिप में एक समिति का गठन किया गया है। समिति अपनी सिफारिशें आरबीआई को देगी और आरबीआई इन्हें संशोधित कर तीन दिन में वापस कर देगी। केवी कामत की बात करें तो इनका पूरा नाम कुंडापुर वामन कामत है। ब्रिक्स बैंक से नाम से मशहूर न्यू डेवलपमेंट बैंक के अभी तक ये प्रेसिडेंट रहे हैं। अभी हाल ही में इन्होंने रिटायरमेंट लिया वहां से। समिति के अन्य सदस्य दिवाकर गुप्ता, टी एन मनोहरन और अश्विन पारेख रणनीति सलाहकार होंगे और भारतीय बैंकिंग के सीईओ पैनल के सदस्य सचिव के रूप में कार्य करेंगे। आरबीआई ने 7 जून 2019 को जारी किए गए stress asset resolution for prudential framework के तहत एक विशेष विंडो के रूप में resolution framework for COVID 19 related stress की घोषणा की है, जिसके अंतर्गत इससे निपटने की बात की जा रही है। न्यू डेवलपमेंट बैंक की बात करें तो वर्तमान समय में मार्कस प्राडो ट्रोइजो जिन्होंने केवी कामत की जगह ली है और इसके पहले और अभी जो रिटायर हो गए केवी कामत रिटायर हो गए न्यू डेवलपमेंट बैंक से। न्यू डेवलपमेंट बैंक की जो गठन था वो 15 जुलाई 2014 को हुआ था और इसका जो हेडक्वार्टर है वो शंघाई चाइना में है। न्यू डेवलपमेंट बैंक को विश्व का सबसे बड़ा बैंक भी कहा जाता है। अगली जानकारी है, नीना राय द्वारा अमेजिंग अयोध्या नामक एक पुस्तक का लेखन किया गया है। इस पुस्तक का लेखन ऐसे समय में किया जा किया गया है जब राम मंदिर बन रहा है और लोगों का बड़े दिनों के बाद जो सपना था वो आखिरकार पूरा हुआ। इस पुस्तक में शहर के बारे में प्रमाणिक जानकारी दी जाएगी जो न केवल प्राचीन हिंदुओं के जीवन और समय को समझने में मददगार होगी बल्कि राम और सीता के बारे में भी जानकारी देती है। पुस्तक का प्रमोशन प्रमोशन या प्रकाशन हाउस ब्लूम्सबरी द्वारा किया जा रहा है। लेखक अन्य प्राचीन सभ्यताओं की संस्कृति के साथ अयोध्या की तुलना करता है और ताकि पाठक खुद को अतीत से जुड़ा हुआ महसूस कर सके और पुस्तक की सामग्री समकालीन दिखाई दे। किताब इस साल नवंबर में रिलीज की जाएगी। तो अमेजिंग अयोध्या पुस्तक किसने लिखी है? ये पुस्तक लिखी है नीना राय ने। इनको काफी ज्यादा ऐतिहासिक पुस्तकें लिखने के लिए जाना जाता है।
अगली जानकारी है, इंडिया जो है वो एक मिलिट्री एक्सरसाइज में पार्टिसिपेट करने जा रहा है। इस मिलिट्री एक्सरसाइज का नाम है कावकाज 2020, जो कि रशिया द्वारा आयोजित किया गया है। भारत रूस के अस्त्राखान यानी कि मिलिट्री एक्सरसाइज में आयोजित होने वाली एक बहुपक्षीय सेना एक्सरसाइज रशियन कावकाज में हिस्सा लेने का। भारतीय दल में 150 सैन्य कर्मी रहेंगे जो इसमें हिस्सा लेंगे। कावकाज जिसे कासका, कावकाज, कावकासस भी नाम कहा जाता है, काकेशस भी कहा जाता है, 2020 के नाम से जाना जाता है। में हिस्सा लेने के लिए निमंत्रण में चीन, ईरान, पाकिस्तान और तुर्की सहित अन्य मध्य एशियाई देशों के गणराज्यों के एससीओ यानी कि शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन के सदस्य देशों के अलावा 18 देशों को भी बुलाया गया है। भारत और रशिया के बीच में अगर हम मिलिट्री एक्सरसाइज की बात करें तो भारत और रशिया का नाम मिला लीजिए, इंडिया और रशिया, तो इंदिरा नाम से मिलिट्री एक्सरसाइज होती है भारत और रशिया के बीच में। कावकाज का आयोजन कहाँ हो रहा है? कावकाज का आयोजन रूस में हो रहा है। इतनी ही जानकारी पर्याप्त रहेगी। अगली जानकारी है, भारत सरकार ने मालदीव को वादा किया था कि मैं आपको 800 मिलियन अमेरिकी डॉलर का क्रेडिट लाइन देता हूं। इसके जरिए मालदीव को जब जरूरत होगी तो 800 मिलियन अमेरिकी डॉलर वो ले सकता है भारत से। ऐसे में इसी के अंतर्गत मालदीव सरकार को अभी हाल ही में 18 मिलियन अमेरिकी डॉलर की क्रेडिट लाइन प्रदान की गई है। मालदीव इंडस्ट्रियल फिशरीज कंपनी में मछली पकड़ने की सुविधाओं के बढ़ाने के लिए एलओसी को बढ़ाया गया है। मालदीव इस टाइम कोविड नाइन्टीन के लॉकडाउन की वजह से काफी बुरी दौर से गुजर रहा है और ऐसे में उसको बचाने के लिए मालदीव भारत के लिए एक स्ट्रेटेजिक पॉइंट है। मैंने आपको पहले भी बताया था कि हिंद महासागर में भारत की स्थिति को मजबूत रखने के लिए और चीन के दबदबों को कम, कम रखने के लिए भारत का मालदीव के साथ जुड़ा रहना बहुत ज्यादा आवश्यक है। मालदीव की बात करें तो मालदीव की राजधानी माले है और मालदीव में जो करेंसी चलती है उसे कहा जाता है मालदीव, मालदीव, मालदीवी रुपया। और मालदीव के वर्तमान समय में जो राष्ट्रपति हैं वो हैं इब्राहिम मोहम्मद साली। तो ये भारत द्वारा दी जाने वाली 800 मिलियन अमेरिकी डॉलर क्रेडिट लाइन का ही एक हिस्सा है। परियोजना का मेन उद्देश्य यह है कि जो मछली संग्रहण और भंडारण की सुविधाओं में तो निवेश करना है ताकि मालदीव को एक नया रोजगार प्राप्त हो सके और वहां के लोग जो बेरोजगार हैं वो कहीं ना कहीं इसके जरिए फायदा उठा सके। अगली जानकारी, ये क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर था कि हाल ही में संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक वैज्ञानिक सांस्कृतिक संगठन यानी कि intergovernmental oceanographic commission of UNESCO, इसने क्या किया है कि उड़ीसा के दो गांवों को सुनामी से निपटने की तैयारी हेतु सुनामी रेडी के रूप में नामित किया गया है। एक है आपका जगत सिंहपुर जिले का गंजम और नोल नोलियासाही में वेंकट रायपुर बॉक्सीपल्ली। इनको certificate of recognition the community of Venkat Raipur Ganjam district Orissa में मिला है इसे, क्योंकि इन केस ऑफ स्ट्रॉन्ग और लॉन्ग अर्थक्वेक और any official tsunami warning go to high ground और इनलैंड। मतलब कि यहाँ पर इतनी तैयारियां पूरी हो गई कि अगर इस तरह का कुछ भी यहाँ पे विपदा आती है तो लोग इतने सक्षम हैं, लोगों को ये पता है कि किस तरीके से इन चीजों से निपटना है। तो उड़ीसा राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण, Orissa state disaster management authority OSDMA ने दो गांवों को सुनामी रेडी प्रोग्राम में लागू किया है। इस मान्यता के साथ भारत हिंद महासागर क्षेत्र में सुनामी रेडी लागू करने वाला पहला देश है और उड़ीसा पहला राज्य बन गया है।
Tsunami ready UNESCO IOC, IOC का मतलब हो गया Indian oceano inter governmental oceanographic commission, माफी चाहूंगा इंटर गवर्नमेंटल ओशियनोग्राफिक कमीशन का एक सामुदायिक प्रदर्शन आधारित कार्यक्रम है जिसमें पूरी जनता जो है वो अपने आप को बचाने के लिए प्रदर्शन करती है और ये देखा जाता है कि उनको वाकई में कितना समझ है कि वो अपने आप को बचा पाएंगे या नहीं बचा पाएंगे, किस तरह से आपदा का प्रबंधन करते हैं, किस तरह से वहां पे सेंसर लगाए गए हैं। तो संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक वैज्ञानिक सांस्कृतिक संगठन अंतर सरकारी समुद्र विज्ञान आयोग यानी कि UNESCO, United Nation Educational Scientific Cultural Organisation, IOC inter governmental oceanographic commission एक अंतर सरकारी समुद्र विज्ञान आयोग है और ये एकमात्र सक्षम संगठन है जो समुद्री विज्ञान के लिए काम करता है। इसकी स्थापना वर्ष 1960 में यूनेस्को के कार्यकारी स्वायत्त निकाय के रूप में की गई थी। इसे 26 दिसंबर 2004 को आई सुनामी के बाद भारतीय समुद्र सुनामी चेतावनी और समन व्यवस्था यानी कि Indian Ocean tsunami warning and mitigation system IOTWMS की स्थापना में मदद की थी। 2004 में बहुत ज्यादा नुकसान हुआ था, आपको याद भी होगा अगर आप में से कई लोगों ने थोड़ा सा न्यूज पे ध्यान रखा होगा तो। भारतीय राष्ट्रीय महानगर महासागर सूचना सेवा केंद्र यानी कि Indian National Centre for Ocean Information Service, जिसे इनकॉइस भी कहा जाता है। इनकॉइस भारतीय सुनामी प्रारंभिक चेतावनी केंद्र Indian tsunami early warning centre की भारत को सुनामी संबंधित सलाह और सूचना देने हेतु एक नोडल एजेंसी है। इनकॉइस की स्थापना वर्ष 1999 में पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के अंतर्गत एक स्वायत्त निकाय के रूप में की गई थी और यह पृथ्वी प्रणाली विज्ञान संगठन की एक इकाई है। इनकॉइस यूनेस्को आईओसी द्वारा सौंपी गई जिम्मेदारियों को वाले सुनामी सेवा प्रदाताओं के रूप में है और हिंद महासागर क्षेत्र यानी कि 25 देशों को सुनामी संबंधी सलाह और सूचना भी प्रदान करता है। लोगों में सुनामी संबंधी जागरूकता के लिए इनकॉइस नियमित रूप से तटीय राज्यों और जिला स्तरीय आपदा प्रबंधन अधिकारियों के लिए सुनामी मानक संचालन प्रक्रिया, कार्यशालाओं, प्रशिक्षणों और सेमिनारों का आयोजन करता है। यानी कि भारत के अंदर अगर सुनामी आता है तो उसकी जानकारी हमें कौन देगा? उसकी जानकारी हमें इनकॉइस देगा। भारत के दो शहर, दो जिले एक तरह से कौन कौन से, एक जगत सिंह जगत सिंहपुर जिले का गंजम, गंजम से गंगम स्टाइल याद आ गया, गंजम और वेंकट रायपुर बॉक्सीपल्ली, ये वर्चुअल कार्यक्रम के दौरान इन्हें सर्टिफिकेशन दिया गया है सुनामी रेडी का। इसके अलावा आपको याद होगा कि उड़ीसा में जो आपदा प्रबंधन हुआ था बाढ़ की वजह से, तो डॉक्टर प्रमोद कुमार मिश्रा जो कि नरेंद्र मोदी के प्रधान सचिव थे, उनको सासाकावा पुरस्कार 2019 से सम्मानित किया गया है। उन्हें यह पुरस्कार दो आपदाओं में सबसे ज्यादा खतरा झेलने वाले समुदायों को ऐसे जोखिम से निपटने में सक्षम बनाने, असमानता और गरीबी को घटाकर समाज में आर्थिक और सामाजिक रूप से हाशिए पर जी रहे लोगों के सुरक्षा दायरा बढ़ाने का काम करने के लिए दिया गया है। जिनेवा में आयोजित global platform for disaster risk reduction 2019 के छठे सत्र के दौरान इस पुरस्कार की घोषणा की गई। 2019 के सासाकावा पुरस्कार का मुख्य विषय टिकाऊ और समावेशी समाज का निर्णय था।
सासाकावा पुरस्कार की बात करें तो संयुक्त राष्ट्र का ये पुरस्कार है, सासाकावा पुरस्कार आपदा जोखिम प्रबंधन के क्षेत्र में दिया जाने वाला सबसे प्रतिष्ठित पुरस्कार है। ये निप्पॉन फाउंडेशन और यूएनडी आरआर के ओर से संयुक्त रूप से दिया जाने वाला पुरस्कार 30 साल से भी ज्यादा समय से दिया जा रहा है। इसके तहत पचास हजार अमेरिकी डॉलर का अनुदान दिया जाता है, जो विजेताओं के बीच बांट दिया जाता है। विजेता कोई भी व्यक्ति या संगठन हो सकता है। तो सासाकावा पुरस्कार 2019 मिला था डॉक्टर प्रमोद कुमार मिश्रा को। अगली जानकारी है न्यूज फटाफट में, पीएस रैनपीज यानी कि पीएस रानी पिसे जी को अभी हाल ही में न्यू आईजी ऑफ सीआरपीएफ यानी कि इंस्पेक्टर जनरल बनाया गया है सीआरपीएफ का। तो उड़ीसा कैडर के आईपीएस अधिकारी पीएस रानी पिसे को केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल का महानिरीक्षक नियुक्त किया गया है। वह ज्वाइन करने की तारीख से पांच साल की अवधि तक इस पद पर बने रहेंगे। आईपीएस अधिकारी पीएस रानी पिसे उन्नीस सौ पंचानवे बैच के अधिकारी हैं, जो इससे पहले उड़ीसा में अतिरिक्त महानिदेशक सतर्कता के रूप में कार्यरत थे। उन्होंने 2013 में पुलिस महानिरीक्षक उड़ीसा का पद संभाला था। इसके अलावा देश की जो आर्म फोर्सेस हैं उनके हेड के बारे में आपको जरूर पता होना चाहिए। ये स्लाइड बेहद इंपॉर्टेंट, आप सभी को याद होना चाहिए। एपी माहेश्वरी यानी कि आनंद प्रकाश माहेश्वरी, अभी अभी अपॉइंटमेंट हुआ इनका सीआरपीएफ के डायरेक्टर जनरल के रूप में। राजेश रंजन जो है वर्तमान समय में आपके सीआईएसएफ के डायरेक्टर हैं, यानी कि सेंट्रल इंडस्ट्री सिक्योरिटी फोर्सेस के। जबकि आईटीबीपी यानी कि Indian Tibet police force, Indian Indo Tibet border police force के जो वर्तमान समय में डायरेक्टर जनरल हैं वो हैं एस एस देसवाल यानी कि सुरजीत सिंह देसवाल डीजी हैं ये। जबकि राजेश चंद्र कुमार राजेश चंद्र जो हैं वर्तमान समय में सशस्त्र सीमा बल के डीजी हैं, डायरेक्टर जनरल हैं, ऑपरेशनल डीजी। और एनएसजी यानी कि नेशनल सिक्योरिटी गार्ड के डायरेक्टर जनरल वर्तमान समय में अनूप कुमार सिंह हैं। ये सभी के बारे में आपको याद होना चाहिए, कहीं पर जगह जगह हो कॉपी वगैरह में तो इसे नोट डाउन जरूर कर लीजिएगा। अब बारी है आज की हमारे वन लाइनर की। दिल्ली इलेक्ट्रिकल व्हीकल पॉलिसी के तहत राज्य सरकार द्वारा two wheelers, auto, e rickshaw, मालवाहक वाहनों के लिए कितने रुपए का इंसेंटिव उपलब्ध कराएगी? तो फिलहाल वो तीस हजार रुपए तक का इंसेंटिव देने की बात उन्होंने की है। और कौन सा देश आईसीसी मेंस टी ट्वेंटी विश्व कप 2021 की मेजबानी करने वाला है? तो वो है इंडिया। और किसके द्वारा overhead equipment inspection app launch किया गया है? भारतीय रेलवे। आरबीआई ने कोविड नाइन्टीन संबंधित तनावग्रस्त परिसंपत्तियों के समाधान के लिए वित्तीय मापदंडों को सुझाव देने के लिए किसके अंतर्गत एक विशेषज्ञ समिति का गठन किया है? तो वह है केमी कावत, केवी कामत। और किसके द्वारा अमेजिंग अयोध्या नामा पुस्तक का लेखक किया, लेखन किया गया वो है नीना राय। और किसको केंद्रीय रिजर्व पुलिस फोर्स यानी कि सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स का महानिरीक्षक नियुक्त किया गया है, यानी कि पी एस रानी पिस्से। और वर्तमान समय में सीआरपीएफ के हेड कौन है? एपी माहेश्वरी यानी कि आनंद प्रकाश माहेश्वरी। भारत और रशिया जो है, भारत रशिया में होने वाले कावकाज 2020 में हिस्सा लेने जा रहा है। और भारत ने मछली पकड़ने की सुविधा का विस्तार करने के लिए किस देश को 18 मिलियन अमेरिकी डॉलर का ऋण दिया है? तो वह है मालदीव। और 5 अगस्त को किन केंद्र शासित प्रदेशों की गठन की पहली वर्षगांठ मनाई गई? तो जम्मू कश्मीर और लद्दाख पिछले साल 2019 में 370 हटाकर जम्मू कश्मीर और लद्दाख को केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा दिया गया था। हाल ही में यूनेस्को द्वारा किस राज्य के दो गांवों को सुनामी से निपटने हेतु तैयारी के लिए सुनामी रेडी के रूप में नामित किया गया है? तो वह है उड़ीसा के, एक गंजम एक वेंकट रायपुर। बारी है आज के क्विज की। बाद में मच्छी पकड़ने की सुविधा के लिए विस्तार के लिए किस देश को 18 मिलियन अमेरिकी डॉलर का ऋण दिया है? तो वो है मालदीव।
दिल्ली इलेक्ट्रिक व्हीकल पॉलिसी के तहत राज्य सरकार टू व्हीलर्स, ऑटो और ई रिक्शा माल वाहकों के लिए कितने रुपए का इंसेंटिव उपलब्ध कराने वाली है? तो वो तीस हजार रुपए का इंसेंटिव उपलब्ध कराएगी। कौन सा देश आईसीसी मेंस टी ट्वेंटी विश्व कप 2021 की मेजबानी करने वाला है? इंडिया। 2022 ऑस्ट्रेलिया। किसके द्वारा एक overhead equipment inspection app launch की गई है? तो वो भारतीय रेलवे द्वारा। आरबीआई ने कोविड 19 संबंधित तनावग्रस्त परिसंपत्तियों के समाधान के लिए वित्तीय मापदंडों को सुझाव देने के लिए किसके अंतर्गत एक विशेषज्ञ समिति का गठन किया है? तो वह है के वी कामत। और किसके द्वारा अमेजिंग अयोध्या की पुस्तक का लेखन किया गया है? तो वो है नीना राय। किसको केंद्रीय पुलिस बल का महानिरीक्षक नियुक्त किया गया है? पी एस रानपिशे को। और भारत रूस में आयोजित एक बहुपक्षीय सेना अभ्यास कावकाज टू ट्वेंटी ट्वेंटी में भाग लेने जा रहा है। पांच अगस्त को किन केंद्र शासित प्रदेशों के गठन की पहली वर्षगांठ मनाई गई? जम्मू कश्मीर और लद्दाख। हाल ही में यूनेस्को द्वारा किस राज्य के दो गांवों को सुनामी से निपटने की तैयारी हेतु सुनामी रेडी के रूप में नामित किया गया है? तो वो है उड़ीसा। तो दोस्तों ये थे आज के हमारे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स। उम्मीद करता हूं आपको ये करंट अफेयर्स पसंद आए होंगे। थोड़ा सा आप मुझसे मिस कर रहे होंगे क्योंकि मैं आपके सामने नहीं आया, बट कुछ अर्जेंट काम होने की वजह से मुझे वापस आना पड़ा था, ऑफिस में मैं काम नहीं कर पाया, तो ये करंट अफेयर्स आया। तो फिलहाल अभी के लिए इतना ही रखता हूँ। Thank you so much, bye bye.